Hello everyone, I am Vishal Sinha and welcome to our channel Vishal Sinha Education. आज हम लोग Class-10th का Our Environment Chapter स्टार्ट करने वाले हैं, जो काफ़ी सिंपल Chapter है अगर बाकी Chapter से कंपेयर किया जाए तो। तो इसमें कुछ कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, उनको भी देखते चलेंगे, वो सब एग्जाम में आने के चांसेस हैं। तो Our Environment में Environment क्या होता है, Environment का मतलब क्या होता है? हमारे सराउंडिंग जितनी भी चीज़ें हैं, चाहे वो लिविंग हो चाहे नॉन लिविंग, अपने चारों ओर देखो जितनी भी चीज़ें आपको दिख रही है ना, ऊपर नीचे हर जगह जितनी भी चीज़ें दिख रही है सब Environment का एक हिस्सा है, चाहे वो बायोटिक हो या फिर एबायोटिक हो। जैसे उसके अंदर, अ, बैक्टीरिया आ सकता है, फंजाई आ सकता है, ह्यूमन आ सकता है, सारे एनिमल्स आ सकते हैं, वाटर आ सकता है, लाइट आ सकता है, एयर आ सकता है, सॉइल आ सकता है। ये सारी चीज़ें को Environment के अंदर इंक्लूड किया। हमारा पहला इंपॉर्टेंट टॉपिक है Ecosystem. तो Ecosystem क्या है उसके पहले ये जानते हैं कि ये टर्म को दिया किसने था। एजी ट्रांसले, एजी ट्रांसले नाम के साइंटिस्ट ने Ecosystem टर्म दिया था। Ecosystem क्या है? एक ऐसा सिस्टम जिसके अंदर living organism non living part के साथ इंट्रैक्शन शो करता है स्टेबिलिटी के लिए, उसी को Ecosystem कहते हैं। दुनिया में हर चीज़ स्टेबिलिटी के लिए हो रही है। अब देखिए इसके कैरेक्टरिस्टिक क्या-क्या हो सकते हैं, Ecosystem का कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है। ये ओपन सिस्टम जिस, जिसमें ई फ्लक्स और इनफ्लक्स ये दोनों एनर्जी का ये अकर होता है रेगुलर बेसिस पे, यानी Ecosystem में एनर्जी आती भी है और एनर्जी रिलीज भी होती है। Ecosystem के पास कोई बाउंड्रीज नहीं होती है, एक सबसे बेसिक फंक्शनल यूनिट है। Ecosystem एक कंप्लीट पिक्चर रिप्रेजेंट करता है इंट्रैक्शन का, अलग-अलग ऑर्गेनिज्म के बीच में आपस में जो इंट्रैक्शंस हो करते हैं उसका। Ecosystem के अंदर दो कंपोनेंट्स होते हैं, बायोटिक कंपोनेंट और एबायोटिक कंपोनेंट, और इन्हीं दोनों के बीच में तो इंट्रैक्शन होता है, अभी अभी मैंने बताया। Different types of ecosystem present within a geographical area. किसी एक एरिया में ही अलग-अलग टाइप के Ecosystem है। जैसे अपने घर के बाहर देखो, अपने घर के बाहर एक मुट्ठी आप मिट्टी ले रहे हो तो उस मिट्टी को भी एक Ecosystem कह रहे हो। आप किसी तालाब को के पानी को ले रहे हो, तालाब के पानी को भी आप ले सकते हो, उसमें कुछ मछलियाँ होनी चाहिए, कुछ ऑर्गेनिज्म होने चाहिए, उसको भी आप Ecosystem कह सकते हो। इसके अलावा भी बहुत सारे Ecosystem में देखते हैं। Ecosystem जनरली टू टाइप का होता है, एक होता है Natural Ecosystem, एक होता है आर्टिफिशियल Ecosystem. इसी आर्टिफिशियल Ecosystem को Man made Ecosystem भी कहते हैं। सीधे एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, यानी जो नेचर ने बना रखा है पहले से, फॉरेस्ट, लेक, ओशियंस, ये सब Natural Ecosystem के अंदर आ गया। यानी ये सब किसी इंसान ने नहीं बनाया, ये सब अपने आप बना है। प्राइमरी सक्सेशन, सेकेंडरी सक्सेशन, शायद सुना होगा आपने फॉरेस्ट फॉर्मेशन के लिए। आर्टिफिशियल Ecosystem क्या है, यानी जो इंसानों ने बनाया, जो नॉर्मली नहीं फाउंड होता, बिना इंसान के बनाए हुए ये नहीं हो सकता। एक्वेरियम, एक्वेरियम में क्या है, फिश होता है और उसमें वाटर होता है। वाटर क्या है, नॉन लिविंग पार्ट, और फिश क्या है, लिविंग पार्ट। दोनों के बीच में इंट्रैक्शन हो रहा है तो एक्वेरियम, एक्वेरियम है। क्रॉप फील्ड है, यानी जो किसान फसलों को उगाते हैं तो वो जो फील्ड हो गया, क्रॉप फील्ड, वो भी एक Ecosystem हो गया, आर्टिफिशियल Ecosystem. और गार्डन, हमारे घर में गार्डन होता है, ये भी एक Ecosystem है। तो ये आपको याद रखना है कि Ecosystem का दो पार्ट, नेचुरल और आर्टिफिशियल। अगर बात करूँ कंपोनेंट ऑफ Ecosystem, तो दो कंपोनेंट होते हैं, एबायोटिक और बायोटिक। देखो बायो का मतलब ही होता है लिविंग, लिविंग, इसीलिए तो Biology पढ़ते हैं ना। अच्छा हाँ, बायोटिक मतलब लिविंग। तो अगर किसी वर्ड के आगे ए लग गया Biology में, मैंने पहले बता रखा है आपको कि उसको कहते हैं ए बायोटिक। ए का मतलब होता है नॉट, यानी जो लिविंग नहीं है, वैसे कंपोनेंट जो लिविंग नहीं है नॉन लिविंग है। तो ए बायोटिक कंपोनेंट के अंदर देख सकते हैं एयर है, वाटर है, सॉइल है, लाइट है, टेम्परेचर है, और भी बहुत सारी चीज़ें ईटीसी में सब डाल सकते हैं। अब बायोटिक कंपोनेंट के अंदर आएगा Producer, कंज्यूमर और डिकम्पोजर। इनका बहुत सारा काम होता है इन इस Chapter के अंदर, बहुत सारे टॉपिक्स में ये सब दिख जाएंगे आपको। Producer जो प्रोडक्शन करे किसकी मदद से, लाइट की मदद से, यानी नॉन लिविंग मटेरियल को वो लिविंग मटेरियल में चेंज कर दे, वो सबको Producer कहेंगे। तो एग्जाम्पल है प्लांट्स और बीजीए। बीजीए का full form blue green algae, ठीक है, जिसको साइनोबैक्टीरिया भी कहते हैं। अब नेक्स्ट है कंज्यूमर। कंज्यूमर की बात करें, जो कंज्यूम करे, जिसको बनाना ना आता हो, जिसको बस खाना आता हो, उसको कंज्यूमर कहेंगे। तो हर्बीवोर्स है, हर्बीवोर्स जो हर्ब्स को खाते हैं यानी प्लांट्स को खाते हैं, डायरेक्ट बोल सकते हैं। कार्निवोर्स जो हर्बीवोर्स को खाते हैं, कौन आ जाएगा, हम लोग भी आ सकते हैं उसके अंदर। टाइगर है, लायन है, वुल्फ है, और भी बहुत सारी चीज़ें आ सकती है। ऑमनीवोर्स, हम लोग आते हैं और ऑमनीवोर्स में, आपका पता नहीं मेरा है। ऑमनीवोर्स यानी जो दोनों के ऊपर डिपेंडेंट हो, जो हर्बीवोर्स को भी खाते हो और प्लांट्स को भी खाते हो, जो दोनों के ऊपर डिपेंडेंट हो, यानी जो Producer को भी खाते हो और कंज्यूमर को भी खाते हो। तो हम लोग दोनों हैं, कभी-कभी सैटरडे संडे नाइट चलता है हम लोग का। नेक्स्ट है पैरासाइट। पैरासाइट क्या है, यानी वैसे ऑर्गेनिज्म जो किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर डिपेंडेंट हो न्यूट्रिशन के लिए, लेकिन अलग क्या है, ये डिपेंडेंट तो होते हैं लेकिन ये चाहते हैं कि वो मरे ना, यानी पैरासाइट वो वैसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर डिपेंडेंट होंगे लेकिन उसको मारेंगे नहीं, उससे बस न्यूट्रिशन लेंगे। एग्जाम्पल देख के आप समझ सकते हो, लाइस, जुए जो आप लोग के बालों में होती है। कसकट्टा, पूरा नाम कसकट्टा रिफ्लेक्सा, ये कोई डायनासोर का नाम नहीं है, इसका कॉमन नेम है अमर बेल, जो आपको कहीं दिख जाएगा किसी ट्री के ऊपर पूरी तरीके से फैला हुआ, मॉस्किटो नेट की तरह लगता है, लाइट ग्रीन कलर। टिक्स यानी जो कुत्ते बिल्लियों के ऊपर जो मक्खियाँ होती है छोटी छोटी। लीच, वही खून चूसने वाला लीच। तो ये सब क्या हो गए, पैरासाइट्स हो गए। तीसरा है डिकम्पोजर। अगर डिकम्पोजर की बात करूँ ना तो ये टॉपिक मैंने पहले भी डिस्कस किया है लाइफ प्रोसेस Chapter में, अगर याद होगा आपको। डिकम्पोजर क्या होते हैं, वैसे ऑर्गेनिज्म जो डिकम्पोजिशन करे और फिर उसको इनटेक करे, यानी सिंपली मैंने ऐसे समझाया था कि जो पहले पचाए और फिर खाए, यानी डाइजेशन पहले करे और एब्जॉर्प्शन बाद में करे, वैसे ऑर्गेनिज्म को डिकम्पोजर कहते हैं। कुछ एग्जांपल दे सक, देख सकते हो, जैसे बैक्टीरिया है डिकम्पोजर में, फंजाई है डिकम्पोजर में, ये सब डिकम्पोजर्स है। फंजाई वही मशरूम, मशरूम जहाँ ग्रो करता है, कैसे जगह पे ग्रो करता है, डेड एंड डिकेइंग पार्ट पे, तो वहाँ क्या करेगा, डिकम्पोजिशन कराएगा उसका और उसको एब्जॉर्ब कर लेगा बॉडी के अंदर। तो ये सब डिकम्पोजर के एग्जाम्पल हैं। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है Food Chain.
बचपन में हम लोग चेन बनाकर घूमते थे ना, रेलगाड़ी छुक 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 याद होगा आपको, यानी एक के पीछे एक खड़ा होता था और ट्रेन की तरह हम लोग दौड़ते थे। ये Food Chain भी कुछ वैसा ही है, यानी इस Food Chain में एक ऑर्गेनिज्म दूसरे के पीछे खड़ा है कि मैं तुझे खाऊंगा, उसके पीछे कोई दूसरा खड़ा है कि मैं तुझे खाऊंगा, यानी एक दूसरे को खाने के पीछे पड़े हुए हैं। इसी को Food Chain कहा जाता है। और इसी को अच्छा लैंग्वेज में मैंने क्या लिखा है कि food chain is a series of organism in which one organism eat another organism as food. यानी Food Chain एक ऐसा सीरीज है, एक ऐसा सीक्वेंस है जिसमें एक ऑर्गेनिज्म दूसरे को खाने के लिए डिपेंडेंट होता है दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर। अगर कोई कहे कि सर कुछ अच्छा वाला बताओ, कोई अच्छा वाला डेफिनेशन बताओ Food Chain का, देखो अच्छा वाला क्या है, the sequence of dinner and diners is called food chain. Dinners और डाइनर्स, डिनर्स और डाइनर्स के सीक्वेंस को Food Chain कहा जाता है। और ये क्या है, डिनर, यानी अगर मैं खाना खा रहा हूँ तो वो खाना डिनर है, यानी रात के टाइम में नहीं, कोई भी टाइम में खा रहा हूँ, या Food Chain के अकॉर्डिंग मैं समझा रहा हूँ, खा रहा हूँ तो वो डिनर है और उस खाने के लिए मैं डाइनर हूँ। यानी एक लायन एक रैबिट को खा रहा है तो वो रैबिट क्या है उस लायन के लिए डिनर है, और वो लायन क्या है उस रैबिट के लिए डाइनर है। तो ये डिनर और डाइनर का सीक्वेंस याद रखना। हाँ, एक चीज़ और याद रखना कि एक डिनर भी डाइनर हो सकता है, डाइनर भी डिनर हो सकता है, हो सकता है ना। जैसे अगर रैबिट की बात करूँ तो रैबिट डाइनर हो गया किसके लिए, ग्रास के लिए, और डिनर हो गया किसके लिए, लायन के लिए। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। जितने भी Food Chain है इस सब में एक कॉमन चीज़ें हैं क्या, कि सारा का सारा Food Chain स्टार्ट होता है Producer से, यानी प्लांट्स से। प्लांट्स ही है जो सोर्स ऑफ फूड है सबसे पहले। In a food chain various steps where transfer of energy takes place is called trophic level. यानी Food Chain में बहुत सारे स्टेप्स होते हैं जिनको Trophic level कहा जाता है, जहां एनर्जी ट्रांसफर हम लोग देखते हैं, यानी मैं इसकी बात कर रहा हूँ। नेक्स्ट है कि जनरली, जनरली वहाँ लिखना छूट गया है कि generally there are four types of trophic level present in the ecosystem. Ecosystem में चार टाइप के Trophic level ज़्यादा कॉमन है प्रेजेंट रहने के। इसका रीज़न क्या है, क्योंकि जैसे जैसे आप Trophic level में ऊपर की तरफ मूव करते हैं ना, ये एनर्जी का जो अमाउंट होता है वो घटता चला जाता है। तो ऊपर जाने वाले जो सबसे ऊपर वाले Trophic level पे जो ऑर्गेनिज्म है उनको बहुत कम मिलेगा ना एनर्जी, इसीलिए ये कम होता है Trophic level. देखिए मैंने बताया सबसे पहले सनलाइट, Producer भी ये भी कुछ खाता है, क्या खाता है ये, धूप। हाँ, ये धूप खाता है उस जादू की तरह। तो जितने भी प्लांट्स होते हैं वो सनलाइट को खाते हैं, यानी सनलाइट लेते हैं और उससे अपना फूड बनाते हैं। तो Producer से स्टार्ट कर रहा हूँ मैं। Producer को कहा जाता है टी वन लेवल या फर्स्ट Trophic level, यानी ये पहला एक लेवल है जिस पे हम देख रहे हैं एनर्जी ट्रांसफ़र। फिर Producer को खाया प्राइमरी कंज्यूमर, प्राइमरी कंज्यूमर को हर्बीवोर्स भी बोलते हैं, यानी जो घास फूस खाते हैं उनको बोल सकते हैं ना हर्बीवोर्स। वो आ गया सेकंड Trophic level यानी टी टू पोजीशन पे। प्राइमरी कंज्यूमर को खाएगा सेकेंडरी कंज्यूमर, या फिर इसी को प्राइमरी कार्निवोर्स भी बोल सकते हैं, जो आ गया, जो आ गया थर्ड Trophic level पे यानी टी थ्री लेवल पे। और इसको खाने वाला टॉप कंज्यूमर जो आ गया फोर्थ Trophic level पे, टी फोर लेवल पे। एग्जाम्पल देख सकते हैं ना, इसमें प्लांट लिख सकते हो, इसमें गोट, रैबिट, डियर कुछ भी लिख सकते हो। यहाँ लिख सकते हो लायन है, लायन नहीं लिख सकते हो, फॉक्स लिख सकते हो या फिर कोई दूसरे एनिमल लिख सकते हो, और यहाँ लायन या ह्यूमन लिख सकते हो जो कि टॉप टॉप कंज्यूमर है। तो ये सब एग्जाम्पल I think इसमें कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगा। दो चीज़ें मैंने बॉक्सेस में लिखी हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। Flow of energy energy in food chain is unidirectional. एक Food chain में हमेशा एनर्जी जो होता है ट्रांसफ़र वो वो यूनिडायरेक्शनल होता है, यानी ये एनर्जी फर्स्ट Trophic level से सेकंड Trophic level ही जाएगा, कभी नहीं होगा कि सेकंड से फर्स्ट चला जाए। सोचो ना, अजीब लगता है। मान लो एक रैबिट गुस्से में आकर लायन को खा गया <laughs> कैसा लग रहा है? तो ऐसा नहीं होता है। अगर ऐसा होता है ना तो कहते कि नहीं ये यूनिडायरेक्शनल नहीं, ये बाई डायरेक्शनल है, लेकिन ऐसा कभी हो नहीं सकता। इतना छोटा रैबिट उतने बड़े लायंस को कैसे खाएगा? नेक्स्ट है green plants capture one percent sunlight and convert it into food chain. देखो जितना भी सनलाइट प्लांट के ऊपर पड़ता है ना, उतने सनलाइट का सिर्फ एक परसेंट सनलाइट ये प्रोड्यूसर्स, ये प्लांट्स एब्जॉर्ब करते हैं और उसको फूड बनाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखिएगा। Types of food chain, food chain के जो टाइप्स होते हैं वो देखते हैं। यहाँ जनरली तीन टाइप हम देखने वाले हैं। पहला टाइप है उसका नाम है Grazing Food Chain. अब Grazing Food Chain में क्या है, ये सबसे common type of food chain है। इसमें क्या होगा, ये Food Chain हमेशा स्टार्ट होगा Producer से, और जब सक्सेसिव ऑर्डर देखेंगे यानी लगातार का जो ऑर्डर होगा वो हमेशा स्मॉल ऑर्गेनिज्म से बड़े ऑर्गेनिज्म तक मूव करेंगे। जैसे देखते हैं इसके अंदर दो एग्जाम्पल है, Aquatic Food Chain और Greenland grassland food chain. Aquatic food chain के अंदर फाइटोप्लैंक्टन है, यानी जो पानी के अंदर Food Chain चल रहा है उस, उसकी बात की जा रही है। फाइटोप्लैंक्टन है जो सिंपल एल्गी, यूनिसेलुलर एल्गी होते हैं, उनको फाइटोप्लैंक्टन कहा जाता है। फाइटोप्लैंक्टन को खाएगा जू प्लैंक्टन, जू प्लैंक्टन को खाएगा स्मॉल फिश, स्मॉल फिश को खाएगा लार्ज फिश। हम देख रहे हैं कि अगर इसके साइज और इसके साइज में कंपेयर करें तो ये बहुत छोटा और ये बहुत बड़ा है, तो यानी ये जो सीक्वेंस है ये छोटे से बड़े की ओर हो, हो रहा है इस Food Chain में। दूसरा है Grassland food chain, सबसे कॉमन यानी बात बात पे इसी को बना के समझाया जाता है, मैं भी इसी को बना के समझाऊंगा। सबसे पहले ग्रास, उसको खाएगा रैबिट, रैबिट को खाएगा फॉक्स, फॉक्स को खाएगा लायन। यहाँ भी देख रहे हैं ग्रास का जो साइज़ है काफ़ी छोटा है और यहाँ लायन का साइज़ काफ़ी बड़ा है, तो यहाँ भी यही चीज़ें फॉलो हो रही है छोटे से बड़े की ओर। तो ये Grazing Food Chain का दो एग्जाम्पल है। दूसरा है हमारा parasitic food chain. Parasitic food chain नाम से ही पता चल रहा है, यानी इसमें पैरासाइट्स इन्वॉल्व होंगे। अब देखो ये Food Chain भी Producer से ही स्टार्ट होता है, लेकिन इसके सक्सेसिव ऑर्डर को देखेंगे तो इसमें बड़े ऑर्गेनिज्म से स्मॉलेस्ट ऑर्गेनिज्म या स्मॉलर ऑर्गेनिज्म की तरफ मूव कर रहे हैं। अब सोचो प्लांट, प्लांट ना लिख के यहाँ मैं अगर लिख दूँ ट्री यानी पेड़, इस पेड़ पे एक चिड़िया तो नहीं होगी, I think बहुत सारी चिड़िया होगी, डाल डाल पे चिड़िया रहती है हमारे देश में, पता है। ट्री, इस ट्री पे बहुत सारे बर्ड्स होंगे, ठीक है।
एक ट्री के ऊपर बहुत सारे बर्ड्स और एक एक बर्ड के ऊपर बहुत सारे पैरासाइट्स। देखते हैं ना हमारे जो पेट्स होते हैं उनके ऊपर कितने सारे पैरासाइट होते हैं, जिन जनरली टिक्स कहा जाता है, अभी भी बात की थी हमने। बर्ड्स के एक के बॉडी के ऊपर मान लो पाँच पैरासाइट है, ठीक है, मान लेते हैं, बहुत अच्छे कंडीशन, बहुत ख़राब कंडीशन है ये बर्ड का। अब सोचो ट्री की बात करें तो ये बिगर ऑर्गेनिज्म है, यानी साइज में अगर कंपेयर करें तो सबसे बड़ा है, उससे छोटा बर्ड है और सबसे छोटा पैरासाइट इत्तू सा। तो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ इस Food Chain में हम बड़े ऑर्गेनिज्म से छोटे ऑर्गेनिज्म की तरफ मूव कर रहे हैं, यानी जस्ट अपोजिट, ठीक है। तीसरा Food Chain है डेट्रिटस Food Chain या फिर सैप्रोफिटिक Food Chain. ये जो Food Chain है ये डिकम्पोजिशन से ही स्टार्ट होता है। डिकम्पोजिशन यानी डेड ऑर्गेनिक मैटर का डिकम्पोजिशन होगा इस Food Chain के अंदर। ये जो Food Chain है इसमें प्राइमरी कंज्यूमर कौन होते हैं, बैक्टीरिया और फंजाई होते हैं। जैसे दुनिया के सारे ऑर्गेनिज्म कभी ना कभी तो मरेंगे ही, कोई अमर है नहीं, तो सारे ऑर्गेनिज्म मरेंगे, उनका जो डेड ऑर्गेनिक मैटर है, जो बॉडी पार्ट्स है, उनका डिकम्पोजिशन कराएगा बैक्टीरिया और फंजाई। अच्छा, मैं अगर पूछूं कि अगर इस Decomposers को अगर हम Food Chain में रखते वहाँ जो मैंने T one, T two, T three, T four बताया था, तो बताओ डिकम्पोजर को कहाँ रखा जाता? सोच, अगर डिकम्पोजर Producer को के मरने पे डिकम्पोजिशन हो रहा उसका, तो डिकम्पोजर आ जाता सेकंड Trophic level पे। अगर कोई रैबिट मर गया, उसको उसका डिकम्पोजिशन हो रहा है उसके बॉडी का, तो आ जाता है ये टी थ्री Trophic level, यानी थर्ड Trophic level पे। यानी ये डिपेंड कर रहा है, ये Decomposers का कोई Trophic level फिक्स नहीं हो रहा था वहाँ, यानी जिस जो मरा जिसको खाया वो उस हिसाब से Trophic level इसका डिसाइड होता था। लेकिन यहाँ हमने एक बना दिया है जो कि यूनिवर्सल है। देखो हर कोई मरेगा उस सबको इस Trophic level में डाल देते हैं डेड ऑर्गेनिक मैटर, और जो Decomposers है वो फर्स्ट Trophic level पे, सॉरी सेकेंड Trophic level पे आ जाएंगे। तो यही है डेट्रिटस Food Chain. नेक्स्ट जो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है Ecological pyramid. अब देखो पिरामिड वर्ड आप समझते होगे, पिरामिड एक शेप है, फिजिक्स में प्रिज्म था, प्रिज्म पढ़ते हैं, उसका शेप क्या होता है, पिरामिडल। तो उसके आगे एक वर्ड लगा हुआ इकोलॉजिकल, उसी का मतलब समझना। पिरामिड तो आप भी समझदार है और हम भी समझदार हैं, सब समझते हैं पिरामिड का मतलब। तो Ecological pyramid क्या है, ये एक ज्योग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, यानी दिखाने का एक तरीका है जो कि रिलेशनशिप दिखाता है किसके किसके बीच में, डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स के बीच में, और ये Ecosystem में हो रहा है। यानी Ecological pyramid एक ऐसा रिप्रेजेंटेशन है जो कि रिलेशनशिप दिखाता है डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिज्म में जो एक Ecosystem में प्रेजेंट है। यही है Ecological pyramid. जनरली तीन टाइप के होते हैं। पहला है पिरामिड ऑफ नंबर। देखो पिरामिड ऑफ नंबर यानी ये ऐसा पिरामिड है जो नंबर शो करेगा ऑर्गेनिज्म का। अब देखो ये जो पिरामिड है ज़्यादातर अपराइट ही होता है, यानी सीधा होता है। वहाँ इरेक्ट भी लिख सकता था मैं, आप लिख सकते हो erect. Number of producer is maximum and number of herbivores carnivores decreases at successive trophic level. यानी यहाँ Producer का नंबर जो होगा वो सबसे मैक्सिमम होगा और उससे जैसे जैसे ऊपर मूव करेंगे ये नंबर कम होता जाएगा। देखते हैं Grassland Ecosystem में, सोचो दुनिया में सबसे ज़्यादा क्या होंगे, ग्रास होंगे, रैबिट होंगे, फॉक्स होंगे कि लायन होंगे?
ग्रास। अगर गिनने को मैं कहूँ तो समझ में आएगा कि ग्रास का नंबर बहुत ज़्यादा है। उसके बाद जो रैबिट है, रैबिट का नंबर थोड़ा कम, फॉक्स का नंबर और कम और लायन का नंबर बहुत कम। वहाँ टाइगर भी लिख सकते हैं। आपको पता होगा एक टाइम में काफ़ी प्रॉब्लम हो गई थी हमारे कंट्री में, टाइगर्स का नंबर बहुत कम हो गया था, अब मेंटेन कर लिया हम लोगों ने। एक्वेटिक Ecosystem, इसमें भी जब नंबर देखें फाइटोप्लैंक्टन का तो ये नंबर ज़्यादा है, जैसे जैसे ऊपर बढ़े ये नंबर घट रहा है। तो पिरामिड ऑफ नंबर हमेशा क्या है, इरेक्ट है, अपराइट है। बस इसका एक एक्सेप्शन है ट्री Ecosystem, याद होगा। सोचो पेड़ तो एक ही है ना नंबर में, नंबर देख रहे हैं हम लोग यहाँ, नंबर में एक ही है। बर्ड्स देखें तो बहुत सारे ना बर्ड्स हैं एक ट्री के ऊपर, और पैरासाइट एक बर्ड के ऊपर बहुत सारे पैरासाइट्स हो सकते हैं। तो पैरासाइट्स का नंबर सबसे ज़्यादा होगा, बर्ड का उससे कम और ट्री का सबसे कम। तो ये क्या हो रहा है, इन्वर्टेड है। तो इन्वर्टेड पिरामिड होगा किसका, नंबर ऑफ पिरामिड होगा किसका, ट्री Ecosystem का, जो कि एक एक्सेप्शन है पिरामिड ऑफ नंबर का, क्योंकि बाकी सब क्या होते हैं, अपराइट होते हैं। दूसरा है पिरामिड ऑफ बायोमास। बायोमास क्या होता है, लिविंग मैटर, यानी इस दुनिया में जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, किसी एक टाइप के लिविंग ऑर्गेनिज्म को तौल दो एक साथ, यानी उनका वेट मेजर करने की कोशिश करें तो उसी को बायोमास कहा जाएगा। ये भी हमेशा अपराइट होता है, सोच सकते हैं। ट्री को अगर तौलें हम तराजू के ऊपर और बर्ड को तौलें, भारी कौन, ट्री, पेड़, तो बायोमास इसका ज़्यादा है, उससे कम बर्ड का है और उससे सबसे कम पैरासाइट का। इतू सा तो होता है, पहले बताए थे हम। ट्री Ecosystem, Grassland Ecosystem भी वही कहानी, यहाँ भी जो बायोमास होगा ग्रास का सबसे ज़्यादा होगा, इतना ज़्यादा होगा कि गिन भी नहीं पा रहे थे और तौल भी नहीं पा रहे हैं। फिर रैबिट का उससे कम, फॉक्स का उससे कम, लायंस का उससे भी कम। तो याद रखना है कि पिरामिड ऑफ बायोमास भी हमेशा इरेक्ट होता है, जिसका एग्जाम्पल है ट्री Ecosystem और Grassland Ecosystem. लेकिन ये क्या, यहाँ भी एक्सेप्शन है। यहाँ एक्वेटिक Ecosystem, Aquatic Ecosystem में देखा जाए तो ये जो बायोमास है लार्ज फिश का सबसे कम है, उससे ज़्यादा बायोमास है स्मॉल फिश का, उससे ज़्यादा बायोमास जू प्लैंकटन का, और सबसे ज़्यादा बायोमास फाइटोप्लैंक्टन का। तो आप बोलेंगे यानी सर इसका मतलब ये, यानी फाइटोप्लैंक्टन को तौलेंगे तो लार्ज फिश से ज़्यादा भारी हो जाएगा। सर आप बेवकूफ़ बना रहे हैं, ऐसा थोड़ी ना होगा। तो एक चीज़ मैं याद दिलाता हूँ, कभी सर्च करना गूगल पे कि हमारे अर्थ पे जो ऑक्सीजन का अमाउंट है प्रेजेंट है, उस ऑक्सीजन के अमाउंट में कंट्रीब्यूशन कितना ज़्यादा किसका है। तो वहाँ आप देखोगे कि एल्गी का कंट्रीब्यूशन सबसे ज़्यादा, यानी अर्थ का के ऊपर सत्तर परसेंट जो ऑक्सीजन है ना वो ओशियन से आते हैं। ओशियंस में किससे, एल्गी से, यानी फाइटोप्लैंक्टन से। तो सोचो इतना सारा होगा तब तो सत्तर परसेंट ऑक्सीजन रिलीज कर रहा है, तो फाइटोप्लैंक्टन का जो बायोमास है वो सबसे ज़्यादा है कंपेरिजन करें अगर जू प्लैंकटन से, स्मॉल फिश से या लार्ज फिश से, याद रखना एक्सेप्शन।
एनर्जी की बात करें, पिरामिड ऑफ एनर्जी, इसका कोई एक्सेप्शन नहीं है, बहुत अच्छी बात है। ये हमेशा अपराइट होगा, ये हमेशा इरेक्ट होगा। तो ये क्या शो करता है pyramid of energy? Amount of energy show करता है डिफरेंट Trophic level पे, यानी ऐसा ही होगा एनर्जी लेवल। सबके बारे में बात करें, यानी इसको भी सीधा कर दो, उसको भी सीधा कर दो, सबको कर दो, सबका सब इरेक्ट ही होगा, क्योंकि मैक्सिमम एनर्जी प्रोड्यूसर्स के पास होती है, उससे कम चलते चले जाएंगे तो वो आगे कम होती चले जाएगी, आगे हम देखेंगे। नेक्स्ट है pyramid of energy are always upright, मैंने बता दिया है बिना एक्सेप्शन के। क्यों? क्योंकि यहाँ एनर्जी घटती चली जाती है, एनर्जी हमेशा घटती है। किसी पिरामिड ऑफ एनर्जी में ये एनर्जी हमेशा घट घटती है फर्स्ट Trophic level से सेकंड थर्ड Trophic level. यानी मैंने अभी कहा था ना कि अगर रैबिट लायन को खाना स्टार्ट कर दे तभी ये पिरामिड ऑफ एनर्जी उल्टा हो सकता, जो कि पॉसिबल नहीं है। 10% law of Lindeman, ये क्वेश्चन भी बहुत ही कॉमन है एग्जामिनेशन में, 10% लॉ पूछता है बहुत। ये क्या है? ये एक लॉ है जिसमें ये बताया जाता है कि जब एक Trophic level से दूसरे Trophic level पर जब आप मूव करते हैं, यानी एक ऑर्गेनिज्म दूसरे Trophic level के ऑर्गेनिज्म को खाएगा तो उसकी बॉडी का सिर्फ 10% ऑफ एनर्जी वो कैप्चर कर पाएगा, बाकी का 90% कहाँ गया? बाकी का 90% या तो एज अ हीट या तो बॉडी सेलर एक्टिविटी में ये ख़त्म हो जाएगा, सिर्फ 10% एनर्जी ही ट्रांसफ़र होगी। तो वही कहा जा रहा है। अब देखो, ऐसा पहले समझ लेते हैं, यहाँ क्या है, primary producer, primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer, clear है वहाँ तक? अब देखो जो सनलाइट होता है, सनलाइट Producer के ऊपर पड़ेगा, Producer प्राइमरी नहीं होते, सिर्फ इसमें Producer भी लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं Producer. ये जो सनलाइट पड़ेगा, इस सनलाइट का सिर्फ 1% एनर्जी Producer एब्जॉर्ब करेगा, अभी अभी मैंने बताया था। अब क्या होगा, इस Producer से को जब खाएगा ये प्राइमरी कंज्यूमर तो सिर्फ 10% ऑफ एनर्जी ही कैप्चर कर पाएगा, बाकी का 90% लॉस होगा। फिर आगे गया सेकेंडरी कंज्यूमर, प्राइमरी कंज्यूमर को खाएगा तो सिर्फ 10% एनर्जी ट्रांसफर होगा और फिर आगे 10%। तो आप क्या देख रहे हैं ना कि ये 10% लॉ बताता है कि जैसे जैसे आप Trophic level में ऊपर मूव होते हो, ये जो एनर्जी का अमाउंट है वो घटता चला जाता है। तो अगर मैं पूछूं कि बताओ वेजिटेरियन रहने में ज़्यादा फ़ायदा है या नॉन वेजिटेरियन? वेजिटेरियन रहने में। क्यों? क्योंकि ज़्यादा एनर्जी हम कंज्यूम कर पाते हैं। नॉन वेज खाने से प्रोटीन, सही बात है, प्रोटीन ज़्यादा मिलता है हमारी बॉडी को, लेकिन जब एनर्जी की बात करें तो एनर्जी ज़्यादा हमें Producer से मिलता है। तो हम लोग तो बहुत चालाक इंसान हैं, हम लोग दोनों खा लेते हैं, ठीक है। <laughs> आ, अब देखो नोट में मैंने क्या लिखा है, of all the sun's energy which is incident on earth, यानी अर्थ के ऊपर जितनी भी सन की एनर्जी आती है, यानी सनलाइट आती है, उसका 1% ये प्लांट यूज़ कर पाता है फोटोसिंथेसिस में, और बाकी की जो एनर्जी है वो वो उसमें से 30% रिफ्लेक्ट रिफ्लेक्टेड बैक हो जाती है, कुछ कन्वर्ट हो जाती है हीट में, यानी अर्थ एब्जॉर्ब कर लेता है, और कुछ वाटर का इवेपोरेशन में चला जाता है 19%। तो यहाँ याद रखना। तो क्वेश्चन कभी आ जाए, कभी कोई आपको Food Chain दे दिया जाए, मान लो दे दिया जाए, यह है ग्रास, यह है रैबिट, और ये है लायन, ठीक है। अभी तीन Trophic level ही हम बस ले रहे हैं। अगर कहा जा रहा है कि इतने सनलाइट, इतने सनलाइट मिल रहा है अर्थ को, और इसी सनलाइट को एब्जॉर्ब करके ग्रास क्या कर रहा है, अपना फूड बना रहा है फोटोसिंथेसिस से, तो पूछा जा रहा है कि लायन के पास कितनी एनर्जी बचेगी। तो देखो ये कितना है, टेन लाख, ये टेन लाख जूल है। जूल क्या होता है, यूनिट होता है एनर्जी का। ये टेन लाख जूल ऑफ सनलाइट में से सिर्फ एक परसेंट ट्रांसफर होगा, सिर्फ एक परसेंट ट्रांसफर होगा। यहाँ कितना पहुँचेगा, यहाँ पहुँचेगा टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड, एक परसेंट। अब क्या होगा आगे, फिर दस परसेंट ट्रांसफर होगा, दस परसेंट ट्रांसफर होगा तो यहाँ कितना पहुँचेगा, वन थाउजेंड। फिर यहाँ दस परसेंट ट्रांसफर होगा तो कितना पहुँचेगा, हंड्रेड। तो hundred joule of energy lion के पास पहुँचती है। अच्छा, यही रीज़न है कि लायन और टाइगर का जो नंबर है ये दुनिया में इतना कम है। समझ में आया आपको? हाँ, तो यही रीज़न है, सिंपल है। तो हंड्रेड का वन परसेंट निकाल सकते हो ना आप, हंड्रेड से डिवाइड करके मैंने यहाँ लिखा, फिर टेन से डिवाइड करके यहाँ लिखा, यहाँ लिखा। Biological Magnification या इसी को Biomagnification भी कहते हैं। अब ये क्या है, देखिए कुछ ऐसे मटेरियल होते हैं जो नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं, यानी जिनका डिकम्पोजिशन पॉसिबल नहीं है। जैसे एल्युमिनियम हो गया, मरकरी हो गया, आयरन हो गया, डीडीटी, पेस्टिसाइड, ये सब हैवी एलिमेंट्स है या हैवी कंपाउंड्स कह सकते हैं। इनका डिकम्पोजिशन हमारी बॉडी में नहीं होता या कहीं भी नहीं होता। अब देखिए क्या होता है, ये जो बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट है ये क्या होते हैं, बढ़ते चले जाते हैं हर एक Trophic level पे बढ़ते चले जाते हैं और ये बहुत ही टॉक्सिक हो जाता है। जैसे बात करते हैं, अब सोचो मान लो डीडीटी का छिड़काव किया मैंने किसी ज़मीन पे, किसी क्रॉप फील्ड में, वहाँ से ज़्यादा इरिगेशन के कारण वहाँ से वो पानी के साथ वो डीडीटी वो बहकर चला गया वाटर बॉडीज़ में, किसी रिवर किसी लेक में। अब सोचो उस रिवर में उस डीडीटी का कॉन्सेंट्रेशन है point zero zero three parts per billion PPB. अब क्या हो रहा है, उसी वाटर के अंदर फाइटोप्लैंक्टन है, आपको पता है फाइटोप्लैंक्टन फोटोसिंथेसिस करेगा और फोटोसिंथेसिस तो के लिए तो वाटर इंपॉर्टेंट है। फोटोसिंथेसिस अगर करना है फाइटोप्लैंक्टन को तो वो वाटर तो लेगा ही। वाटर कहाँ से लेगा, वो उस रिवर से ही वाटर लेगा। तो हर एक सोचो, एक फाइटोप्लैंक्टन क्या एक ही बार फोटोसिंथेसिस करता है, बहुत बार करता है ना अपने लाइफ टाइम में, इसलिए उसके अंदर ये कॉन्सेंट्रेशन बढ़ के हो जाएगा point zero zero three parts per million. ये मिलियन है, ये बिलियन है, फर्क समझ सकते हैं। उसके बाद जू प्लैंक्टन, अब सोचो जू प्लैंक्टन फाइटोप्लैंक्टन को खाता है, तो क्या अपनी ज़िंदगी में एक जू प्लैंक्टन एक ही फाइटोप्लैंक्टन को खाएगा? बहुत सारे फाइटोप्लैंक्टन को खाएगा ना, तो इसके अंदर ये कॉन्सेंट्रेशन और बढ़ जाएगा point zero four parts per million. अब उसके बाद स्मॉल फिशेस बहुत सारे जू प्लैंक्टन को खाएंगे तो पॉइंट फाइव पार्ट्स पर मिलियन, और लार्ज फिशेस बहुत सारे स्मॉल फिश को खाएंगी टू पार्ट्स पर मिलियन। यानी क्या देख रहे हैं कि यह जो डीडीटी का कॉन्सेंट्रेशन है, इसके जगह कोई भी एलिमेंट्स भी ले सकते थे, इनका कॉन्सेंट्रेशन हर एक Trophic level पे बढ़ता चला जा रहा है। क्यों? क्योंकि ये ऑर्गेनिज्म अपने इस ऑर्गेनिज्म को एक को नहीं खा रहे हैं, बहुत सारे को खा रहे हैं, तो ये कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता चला जाएगा। ये जो मैंने कॉन्सेंट्रेशन लिखा है ये एक अजम्पशन है, यानी कुछ इसी रेट से बढ़ेगा, कुछ इसी स्पीड से बढ़ेगा इसके लिए। अब सोचो अगर हम लोग या कोई फिश ईटिंग बर्ड्स वो खा रहे हैं इन लार्ज फिश को या स्मॉल फिश को, तो उनके बॉडी के अंदर ये कॉन्सेंट्रेशन और ज़्यादा बढ़ेगा। तो यही प्रॉब्लम है इस Biomagnification में। और इसी में क्या होता है, नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट का मैग्निफिकेशन होते रहता है, यानी वो बढ़ता चला जाता है हर एक Trophic level पे। तो इसको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है Food web. अब देखो Food web क्या है, हमने पहले Food chain देखा है बहुत सारा। एक्चुअली Food chain जैसी कोई चीज़ नहीं होती इस Ecosystem के अंदर। Food chain इसलिए पढ़ाया जाता है ना कि Food chain में हमें पढ़ना आसान होता है, चीज़ों का रिलेशन सम-, समझना आसान होता है। अगर Food chain में ही इसको बता रहे तब ये आसान है, अगर इसको Food web में एक्सप्लेन करने की कोशिश में करता तो काफ़ी कन्फ्यूजन होता। तो Food web एक्चुअल होता है, Food web इस Ecosystem में एग्जिस्ट करता है। तो देखो मैंने लिखा है, it consist of many interconnected food chain and a realistic representation of feeding relationship in ecosystem. यानी Food web जो है उसमें बहुत सारे Food chain इंटरलिंक्ड हैं जो कि इस Ecosystem में रियलिस्टिक है, सचमुच के हैं और एग्जिस्ट करते हैं। एक Food web की बात की जाए तो जितना ज़्यादा Food web कॉम्प्लेक्स होगा उतना ही अच्छा है Ecosystem में। क्यों? क्योंकि अगर यहाँ किसी ऑर्गेनिज्म का लॉस होता है तो उस लॉस को फुलफिल करने के लिए कोई दूसरा ऑर्गेनिज्म है। जैसे देख लेते हैं, Producer है, इस Producer को खाने वाले पांच ऑर्गेनिज्म, इंसेक्ट है, रैट है, डियर है, रैबिट है, गोट है, ये पांच ऑर्गेनिज्म है, ये सब इस प्लांट को खा रहे हैं। वहीं देखें तो फ्रॉग है, फिर स्नेक है, वुल्फ है। तो इन तीनों में वुल्फ जो है वो डियर को भी खा रहा है, रैबिट को भी खा रहा है, गोट को भी खा रहा है। यानी मान लो दुनिया के से डियर ख़त्म हो गए तो इनकी, इनके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि इनको खाने के लिए और भी लोग हैं, रैबिट भी है और गोट भी है। एक चीज़ और देख सकते हैं, Food web में हम देखते हैं कि एक ऑर्गेनिज्म एक से ज़्यादा Trophic level पे एग्जिस्ट कर सकता है। जैसे कोई बर्ड है, कोई चिड़िया है, अगर वो चिड़िया किसी इंसेक्ट को खा रही है तो थर्ड Trophic level पे आ जाएगी। अगर वो चिड़िया प्लांट के किसी पार्ट को खा रही है तो वो सेकंड Trophic level पे आ जाएगी। यहाँ भी देख सकते हैं, जैसे ये लायन है, अगर ये लायन डियर को खा रहा है तो ये आ जाएगा थर्ड Trophic level पे। अगर ये लायन वुल्फ को या फॉक्स को खा रहा है तो आ जाएगा फोर्थ Trophic level पे। तो यही हमारा Food web. नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है Ozone layer. Ozone layer क्या है उससे पहले समझते हैं। हमारे अर्थ के चारों ओर एटमॉस्फेयर है और ये एटमॉस्फेयर बहुत सारे पार्ट में डिवाइडेड है, जैसे, अ, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, आइनोस्फेयर, एक्सोस्फेयर। तो स्ट्रेटोस्फेयर में ही Ozone layer पाया जाता है। और ये Ozone layer है क्या? ये Ozone layer एक प्रोटेक्टिव ब्लैंकेट की तरह है जो अर्थ को सराउंड करता है, इस, हम, हमारे प्लेनेट को सराउंड करता है और सन के अल्ट्रावायलेट रेडिएशन, जो हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेडिएशन है, उनसे हमें बचाता है। और ये जो ओजोन है वो किससे बना हुआ है? ओ थ्री से बना हुआ, ओ थ्री मॉलिक्यूल से बना हुआ है। अगर यही ओ थ्री मॉलिक्यूल अगर हम लोग ब्रीद करें तो ये हमारे लिए पॉइजनस हो जाएगा, लेकिन यही जब स्ट्रेटोस्फेयर में लेयर फॉर्मेशन कर रहा है तो हमारे लिए बहुत ही बेनिफिशियल है।
अब देखते हैं ओ थ्री बनता कैसे है, फॉर्मेशन ऑफ ओजोन मॉलिक्यूल। सबसे पहले जो ऑक्सीजन प्रेजेंट है एटमॉस्फेयर में, वो ऑक्सीजन यूवी रेडिएशन की मदद से ऑक्सीजन एटम में टूटेगा। ये ऑक्सीजन एटम में ब्रेक होने के बाद जो फ्री और मॉलिक्यूल हैं ऑक्सीजन के, वो ऑक्सीजन ऑक्सीजन एटम के साथ कंबाइन होके ओ थ्री यानी ओजोन बनाता है। ये रिएक्शन रिवर्सिबल भी है, यानी हमारे उस स्ट्रेटोस्फेयर में Ozone layer के पास ये भी रिएक्शन हो रहा है, ये भी रिएक्शन हो रहा है, इसके अपोजिट भी रिएक्शन चल रहा है। नेक्स्ट है डिप्लीशन ऑफ Ozone layer. अगर Ozone layer की बात करें तो हमारा जो Ozone layer है ये किसी टाइम में डिक्रीज होने लगा था, ये जो लेयर है इसकी थिकनेस कम होने लगी थी और जो एक ओजोन होल क्रिएट कर दिया गया था कहाँ, अंटार्कटिका रीजन के ऊपर। ये कब डिस्कवर हुआ था, 1985 में निबस सेवन सैटेलाइट की मदद से, ये याद रखना है आपको। अब देखो ये Ozone layer डिक्रीज क्यों हुआ, होल क्यों क्रिएट हुआ, इसका पता लगाया गया तो पता चला कि सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये कार्बन जो हम लोग इमिट करते हैं, कहाँ से इमिट होता है, हमारे रेफ्रिजरेटर से, एसी से, फायर एक्सटिंग्विशर से, कुछ स्प्रे से। तो यहाँ से जो रिलीज़ हो रहा है ये जा रहा है उस स्ट्रेटोस्फेयर के पास, Ozone layer के पास, और वहाँ ओ थ्री से ओ टू प्लस ओ को ब्रेक कर दे रहा है, यानी जहाँ O two plus O add होकर रिएक्ट करके ओजोन बन रहा है, और ये क्या कर रहा है, ये ओजोन को तोड़कर ऑक्सीजन और ऑक्सीजन एटम में ब्रेक कर दे रहा है। तो क्या हो रहा है, Ozone layer डिप्लीट होता चला जा रहा है। 1987 बहुत सारी कंट्री ने मिलकर एक एग्रीमेंट साइन किया कि इस सी एफ सी का जो प्रोडक्शन हो रहा है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन का प्रोडक्शन, इसको मिनिमाइज किया जाएगा। इंडिया भी था उसमें, और बहुत सारी कंट्री ने मिलकर एक कन्वेंशन किया जिसका नाम था यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंटल प्रोग्राम। इस प्रोग्राम के तहत सी एफ सी की इमिशन को यानी प्रोडक्शन को कम किया गया, तो ये Ozone layer डिप्लीशन का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है। हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है Garbage disposal. अब देखिए Garbage disposal क्या है। जैसे जैसे हमारा ह्यूमन पॉपुलेशन बढ़ रहा है वैसे वैसे हमारे प्लानट के ऊपर वेस्ट प्रोडक्शन भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो इस वेस्ट का सही डिस्पोजल भी होना है तो हमारा अर्थ क्या होगा, क्लीन रह पाएगा। तो जनरली दो टाइप के वेस्ट होते हैं, एक बायोडिग्रेडेबल वेस्ट और एक non biodegradable waste. I think difference पता होगा, जिसका डिकम्पोजिशन काफ़ी आसानी से हो जाए वो बायोडिग्रेडेबल, और जिसका डिकम्पोजिशन काफ़ी टाइम लगे या फिर हो ही ना वो नॉन बायोडिग्रेडेबल। कुछ मेथड्स हैं जो इन वेस्ट को डिस्पोजल करने के लिए यूज़ किए जाते हैं, वो देखते हैं हम लोग। फर्स्ट है Biogas plant, यानी एक प्लांट सेटअप करें जिसमें हम जो भी बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है, ऑर्गेनिक वेस्ट है, उस वेस्ट का डिकम्पोजिशन करेंगे और उससे जो गैसेस रिलीज होंगे उनका यूज़ करेंगे। दूसरा है Sewage treatment plant. इसमें बहुत बड़ा प्लांट सेटअप करना होगा, जो हमारे घरों से सीवेज निकलता है उस सीवेज का ट्रीटमेंट किया जाएगा उस प्लांट के अंदर। उसके अंदर आपको एरोबिक एनरोबिक बैक्टीरिया की मदद लेनी पड़ेगी। तीसरा है लैंड फिलिंग, यानी सिंपल कह सकते हैं ना कि हमारे घरों से जो कचरा निकलता है उस, उसको किसी खाली ज़मीन पे छोड़ दें हम, तो उससे क्या होगा, उसी को लैंड फिलिंग कहा जाता है। इसके लिए आपको खाली ज़मीन चाहिए, यानी काफ़ी ज़्यादा एरिया चाहिए। और दूसरा है कि इसका डिकम्पोजिशन वैसे वैसे होता जाएगा तो ये थोड़ा सा पॉल्यूशन भी कॉज करता है। फोर्थ है कॉम्पोस्टिंग, जिसको प्रिपरेशन ऑफ कॉम्पोस्ट भी कह सकते हैं। Class-9th में आपने पढ़ा था कॉम्पोस्ट एंड वर्मी कॉम्पोस्ट, यानी क्या है, जो ऑर्गेनिक वेस्ट होता है उसका डिकम्पोजिशन कराएंगे किसी बड़े से गड्ढे को बनाकर उसमें थोड़ी देर तक छोड़ देंगे और उसको एज अ फर्टिलाइज़र या एज अ मैन्योर यूज़ कर सकते हैं हम क्रॉप के ग्रोथ के लिए। फिफ्थ है रिसाइकल, रिसाइकलिंग, यानी हम जो भी नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है उसकी रिसाइकलिंग कर सकते हैं, उसके उस उन चीज़ों से कुछ नया बना सकते हैं। जैसे प्लास्टिक वगैरह का यूज़ करके दूसरी चीज़ें बनाई जाती है, वैसे ही। यही रिसाइकलिंग में एक चीज़ और याद रखिएगा, थ्री आर प्रिंसिपल, ये भी इम्पॉर्टेंट है। थ्री आर का मतलब रिड्यूस, रीयूज और रिसाइकल। रिड्यूस क्या है? यानी अगर मान लीजिए किसी चीज़ को हम यूज़ कर रहे हैं, अगर उसका यूज़ हम कम करके भी चला सकते हैं काम, तो हमें यही करना चाहिए। री रिड्यूस सबसे अच्छा तरीका है। दूसरा, आप कुछ प्रोडक्ट लेते हैं तो उनको बॉटल्स में लेते हैं या कुछ किसी चीज़ में पैक होके आते हैं और उनको आप दोबारा अगर यूज़ कर रहे हैं तो वो आ जाएगा रीयूज़ में। जैसे किसी बॉन्डवीटा मैंने ख़रीदा, बॉन्डवीटा का जो पूरा बॉटल था वो ख़त्म हो गया, फिर उसमें हम किसी दूसरी चीज़ों को रख सकते हैं, तो इससे क्या होगा, ये रीयूज़ किया जा रहा है, ये एक अच्छा तरीका है। और तीसरा रिसाइकलिंग, तो रिसाइकलिंग के लिए पूरा प्लांट लगाना होगा, तो ये थोड़ा सा खर्चीला हो जाता है। सिक्स्थ है इंसिनरेशन। इसमें क्या होता है कि जो बहुत सारा वेस्ट आपने जमा किया उस वेस्ट को थाउजेंड डिग्री सेल्सियस पे जला दीजिए, जिससे क्या होगा, उसका जो ऐश होगा, उसका जो राख होगा वो बहुत कम वॉल्यूम में आ जाएगा। आपने देखा होगा जब किसी चीज़ को जलाते हैं तो उसका वॉल्यूम बहुत ही मिनिमाइज हो जाता है। तो ये एक मेथड है इंसिनरेशन। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है green house effect. Green house effect क्या है? ये एक प्रोसेस है जिसमें हमारा अर्थ जो है, अर्थ का जो सरफेस है वो वार्म रहता है कुछ गैसेस के प्रेजेंस के कारण। वो गैसेस कहाँ है? हमारे एटमॉस्फेयर में। इसी को Green House Effect कहा जाता है। तो दूसरा हमारा ग्रीन हाउस गैसेस क्या है? Green house gases carbon dioxide, N two O, C H four, C F C. ये जो गैसेस है इन्हीं को ग्रीन हाउस गैसेस कहा जाता है। और तो ये क्या करते हैं, जो अर्थ से टेम्परेचर जो हीट रेडिएट होता है ना, उस हीट को रेडिएशन रेडिएट होने से बचाते हैं, यानी सारे हीट को नहीं एस्केप होने देते हैं। इसलिए लिखा मैंने allow the solar radiation to enter but prevent the escape of heat radiation of longer wavelength, यानी कुछ हीट को यह कंजर्व करके रखते हैं अर्थ के सरफेस के चारों ओर। तो इसमें खासकर सबसे इंपॉर्टेंट है हमारा कार्बन डाइऑक्साइड। तीसरा, the absorb radiation again come to earth surface and heat it up. This cycle is repeated many times and gradually heating the earth. अब अर्थ के ऊपर ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है, अभी मैं सिर्फ इसको लेके चलता हूँ, कार्बन डाइऑक्साइड है मान लो, तो जो हीट रेडिएट हो रहा था उसको हीट रेडिएट नहीं होने दिया, वो कार्बन डाइऑक्साइड क्या कर लिया, उस हीट को एब्जॉर्ब कर लिया। अब जब एब्जॉर्ब करेगा तो वो फिर से अर्थ के टेम्परेचर को थोड़ा सा इंक्रीज़ करेगा, तो इससे हमारा अर्थ का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा डाउन नहीं होता है और इसी को Green House Effect कहते हैं।
लेकिन ये भी प्रॉब्लम है, अगर ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हो रही है, अगर सी ओ टू का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता चला जा रहा है जैसा कि आजकल हो रहा है, जिसके कारण एक प्रॉब्लम हो रही है Global Warming. तो Global Warming क्या है कि जो अर्थ का टेम्परेचर इंक्रीज़ कर रहा है ना, ये लगातार बहुत तेज़ी से इंक्रीज़ कर रहा है। तो बहुत तेज़ी से इंक्रीज़ करेगा तो क्या होगा, ये भी हमारे लिए प्रॉब्लम है। अगर अर्थ का एवरेज टेम्परेचर बढ़ता है तो उससे हमारे ग्लेशियर्स मेल्ट होंगे, ग्लेशियर्स मेल्ट होंगे तो जो वाटर लेवल है वो अप होगा ओशियंस के, उसके कारण हमारा जो अर्थ में जो भी लैंड एरिया है वो कम होता चला जाएगा, तो धीरे धीरे सब चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। तो ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, इसीलिए सी ओ टू के इमिशन को कम से कम करना है हमें। तो इससे क्या-क्या तरीके हो सकते हैं कंट्रोल करने के लिए? रिड्यूसिंग डिफॉरेस्टेशन, यानी पेड़ों को काटने से काटना कम कर सकते हैं, पेड़ों को लगाना ज़्यादा कर सकते हैं, हमारे ह्यूमन पॉपुलेशन का जो ग्रोथ हो रहा है उसको थोड़ा कम कर सकते हैं, और जो ग्रीन हाउस गैसेस का इमिशन हो रहा है इसको भी कम कर सकते हैं। तो ये कुछ मेथड्स हैं Global Warming के लिए। यहाँ हमारा Our Environment Chapter ख़त्म होता है और मैंने कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट भी बताने हैं। अगर आप नहीं चाहते हो तो आप छोड़ भी सकते हो यहाँ, लेकिन अगर I think जान भी लोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसमें पहला पॉइंट है BOD, Biological Oxygen Demand। देखिए नाम ही है ना, Biological Oxygen Demand, यानी ऑक्सीजन की डिमांड की जा रही है यहाँ। किसके द्वारा? देखो किसी वाटर बॉडीज़ की बात करते हैं, कोई रिवर है, कोई लेक है, तो वहाँ जो भी ऑर्गेनिक मैटर है वो ऑर्गेनिक मैटर का डिकम्पोजिशन होगा। उस पानी के अंदर जो भी ऑर्गेनिक मैटर है, मान लो एल्गी होगा, डेड प्लांट बॉडी होगा, कुछ एनिमल बॉडी होगा डेड, तो ये सब ऑर्गेनिक मैटर के अंदर आ जाएंगे। इसका डिकम्पोजिशन करेगा एरोबिक बैक्टीरिया, यानी वो बैक्टीरिया जो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में रेस्पिरेशन करता, तो उसको वहाँ ब्रेक डाउन करने के लिए, डिकम्पोजिशन करने के लिए ऑक्सीजन चाहिए, और उस ऑक्सीजन को कंज्यूम करेगा और अपना काम करेगा। तो जितना ऑक्सीजन का डिमांड होगा डिकम्पोजिशन के दौरान बैक्टीरिया के द्वारा, उसी को कहेंगे Biological Oxygen Demand. तो सोचिए जो रिवर, जो वाटर बॉडी जितना ज़्यादा पॉल्यूटेड है वहाँ उतने ज़्यादा बैक्टीरिया डिकम्पोजिशन करेंगे, तो वहाँ का BOD उतना ही ज़्यादा होगा। जहाँ पॉल्यूशन कम है वहाँ उतना ही कम होगा। दूसरा है यूट्रोफिकेशन। यूट्रोफिकेशन क्या है? उसी लेक रिवर की बात कर रहे हैं, उसका, उसकी एजिंग बढ़ती रहेगी, यानी बहुत पुराना होगा तो उसमें ऑर्गेनिक मैटर बढ़ता चला जाएगा, और इसी को यूट्रोफिकेशन कहते हैं। इसलिए लिखा it is defined as the natural ageing of a lake by biological enrichment of its water. Water के अंदर ये चीज़ें बढ़ती चली जाएगी, ऑर्गेनिक मैटर बढ़ती चले जाएगा। अगर किसी वाटर में ऑर्गेनिक मैटर बढ़ रहा है तो वहाँ एल्गी का ग्रोथ भी बढ़ेगा, धीरे धीरे एल्गी बढ़ेंगे। अगर एल्गी बढ़ेंगे तो एल्गी क्या, ऑक्सीजन चाहिए उनको, ऑक्सीजन वो डिजॉल्व ऑक्सीजन वाटर से एब्जॉर्ब करेंगे, और जिसके कारण जो वाटर एनिमल्स है उनके डेथ हो सकती है, यानी वाटर बॉडीज़ के अंदर ऑक्सीजन का जो परसेंटेज है वो कम होगा। तो ये यूट्रोफिकेशन के कारण होता है। एंड यूट्रोफिकेशन क्या है? बायोलॉजिकल इनरिचमेंट, यानी उसके अंदर किसी भी वाटर बॉडीज़ के अंदर इनऑर्गेनिक मैटर का बढ़ना।
तीसरा है Ecological Hierarchy. Hierarchy I think ninth में आपने पढ़ा था ना, एसेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में जब किसी चीज़ को सजाते हैं सीक्वेंस में तो उसी को हायरार्की कहते हैं। तो यहाँ Ecological Hierarchy है। देखिए सबसे बेसिक की बात करते हैं ऑर्गेनिज्म, यानी हर एक को ऑर्गेनिज्म मान सकते हैं। मान लो मैं एक ऑर्गेनिज्म हूँ, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट ग्रुप बनेगा उसको कहेंगे पॉपुलेशन, ठीक है। पॉपुलेशन में ध्यान देना कि पॉपुलेशन बस सिंगल टाइप की ही स्पेसीज होती है, यानी अगर हम पॉपुलेशन की बात करें, मान लो ह्यूमन पॉपुलेशन, सिर्फ इंसान आएंगे, कुत्ते बिल्लियों को इंक्लूड मत करना इसमें। जब कम्युनिटी की बात करेंगे तो कम्युनिटी में एक से ज़्यादा स्पेसीज आ जाएंगे, यानी मान लो अगर हम कम्युनिटी वर्ड बोल रहे हैं, इसका मतलब है कि यहाँ जितनी भी, चाहे मच्छर हो, इंसान हो, चाहे कोई कुत्ते बिल्लियाँ हो, सब कम्युनिटीज़ में आ जाएंगे। बहुत सारी कम्युनिटीज़ मिलती है तो Ecosystem क्रिएट होता है, और बहुत सारा Ecosystem क्रिएट होता है तो उसको बायोम कहते हैं, और बहुत सारे बायोम जहाँ एग्जिस्ट करते हैं उसको बायोस्फीयर कहते हैं, यानी हमारा जो अर्थ है वो बायोस्फीयर है। तो इसी के साथ हमारा our environment complete chapter finish होता है।